और इस बड़ी कबर आ रहे है अमारकी राश्पती डूनल्ड ट्रॉम्प ने एक बार फिर कोरोना को लेकर चीन पर हमला किया है ट्रॉम्प का कहना है कि चीन उन्हें दोबारा राश्पती बनने नहीं देखना चाहता है वहीं ट्रॉम्प ने जबलु एचो को चीन का पी आरो बताया है और कहा है कि स्वास संगठन को शर्मानी चाहिए आपको बता दे कि जब से कोरोना की खबर सामने आई है शुरुआत से ही राश्पती ट्रॉम्प चीन को इसका जब्मदार मानते रहे हैं कई बार उन्होंने कहा है कि शुरुआत में वो इसे चीनी वारस भी कहते थे कोरोना वारस के जगे लेकिन अब एक बार फिर से उन्होंने कहा है कि चुकी नवेंबर में आपको बता दे कि राश्पती चुनाव होने वाले हैं अमर्का में और इसे लेकर एक बार फिर से रा पति बने इसलिए ये सब कुछ हो रहा है